हाय दोस्तों, welcome to Tony Garden. तो आप सभी का स्वागत है Tony Garden में। तो आज मैं आपको जो सिखाने जा रहा हूँ वो बहुत बहुत बेहतरीन चीज है समर सीजन के लिए। तो आपको अभी से ही बीज इकट्ठा करना होगा। तो उसके लिए आपको चाहिए लीची। आज मैं आपको लीची लगाना सिखाऊंगा और लीची घर पे उगाना सिखाऊंगा। तो इसके बीज से आप घर पे लीची के पौधे कैसे तैयार करेंगे, तो चलिए आज मैं दिखाता हूँ इस लीची के बीज से आप पौधे कैसे तैयार करें। ये देख सकते हैं, आप कोई भी लीची ले सकते हैं और उससे अपने घर पे पौधे तैयार करके पौधे में लीची ले सकते हैं। तो किस तरीके से लेना है, पौधे कैसे बनाना है, तो Tony Garden में चलिए। Tony Garden को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ताकि मैं हर दिन इस तरीके का वीडियो आपको दे सकूं। तो चलिए पौधे बनाना।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको लीची लेना है, स्वस्थ लीची और बड़े-बड़े लीची लेना है, ताकि आपका वो पौधा अगर ग्रो हो जाए तो उसी पौधे में आप बड़े लीची ले सकते हैं। तो किस तरीके से लेना है, ये देखिए, मैंने एक एक करके लीची कलेक्ट कर लिया है। इसी हिसाब से आपको लीची को कलेक्ट करना है और छिलके को निकाल के उसके गूदे को भी निकाल देना है और बीज को इकट्ठा करना है। देखिए, एक एक करके मैंने छीलना शुरू कर दिया। ये दोस्तों Tony Garden है दोस्तों, मैं हर चीज़ घर पे ही बनाना सिखाता हूँ और वेस्ट चीज़ों को यूज़ करना सिखाता हूँ, उसी से पॉट बनाना सिखाता हूँ। तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और इस तरीके के वीडियो आप देख सकें। तो देखिए, मैंने बीज को इकट्ठा कर लिया। अब इस बीज को मैं धो लूँगा। धोने के बाद मैं इसे आपको धूप में देना है। तो पहले इसे वॉश कर लें आप अच्छे से, ताकि इसका मिठास चींटी ना खाए। तो देखिए, मैंने इसे धूप में दे दिया है, कड़े धूप है, धूप में दे दिया। आप एक दिन, दो दिन, चार दिन जितना भी दे सकते हैं। मैं एक दिन के लिए दिया था और आधा बीज मैं धूप में ही रखा हूँ, सिर्फ आपको दिखाने के लिए ये बीज मैं दिखा रहा हूँ और आधा बीज मेरे छत पे ही है। तो जब मैं लगाऊंगा तो वो सूखे बीज ही लगाऊंगा। ये देखिए, ये किशमिश की तरह हो चुका है बीज, ये देख सकते हैं आप, अच्छा से देखिए। तो इसी तरीके से आपको बीज को सुखा लेना है और लगा देना है। और इसे आपको बरसात के मौसम में ही करना है दोस्तों, ताकि आप हेल्दी पौधा और आपको बारिश में बहुत जल्द ग्रो हो जाता है ये लीची का बीज। तो इसमें आपको भरपूर पानी देना है बीज लगा लेने के बाद। तो चलिए, पहले बीज को मैं लगा लिया, अब मिट्टी को ऊपर से ढक देता हूँ दोस्तों। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बोलिएगा दोस्तों। ये देखिए, मैं शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए मैं वीडियो को बहुत स्पीड कर दिया हूँ। ये देखिए, ये पंद्रह दिन का रिजल्ट है दोस्तों। एक पौधा बाहर आया है दोस्तों, और पानी बारिश बहुत ज़्यादा था इसलिए गल चुका है कुछ पौधे। और देखिए, एक पौधा बाहर आ रहा है। आपको निकालना नहीं है, मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए निकाल रहा हूँ। आपको फिर से इसी तरीके से मैं लगा देता हूँ। आपको निकालना नहीं है दोस्तों, मैं सिर्फ निकालने के लिए, आपको दिखाने के लिए निकाला।
और देखिए ये तीन जो पौधे बाहर आए थे बीच से, वो तीनों पौधा ग्रो हो चुका है। ये देख सकते हैं कितना अच्छा हेल्दी है। ये मेरा 35 दिनों का रिजल्ट है दोस्तों, और तीनों पौधा एकदम हेल्दी और स्वस्थ है। अब इसे आप बड़े पॉट में, छोटे पॉट में, किसी में भी लगा सकते हैं। आपको जैसा मर्जी वैसा आप लगा सकते हैं और इससे ढेर सारा लीची ले।